हेलो फ्रेंड्स, इस तरीके से हम थोड़ा थोड़ा बचा हुआ कपड़ा लेंगे। हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Home Art में। तो, तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बहुत ही प्यारा सा डोरमैट्स बनाए। सबसे पहले हमें क्या करना है, जो भी हमारे पास में बची हुई कतरन है उसको हम इस तरीके से रखेंगे और ऐसे हमें कोई सर्कल वाली चीज़ रखनी है। फिर हमें ऐसे सर्कल के पीसेज हैं वो तैयार करने हैं इस तरीके से। तो दोस्तों, ऐसे हमने सर्कल के ये पीसेस तैयार किए हैं। फिर हमें एक प्लास्टिक का थैला चाहिए, उसको रखेंगे। उसके ऊपर हमें इस तरीके से ये जो कतरन है इसकी हमें शेप बनानी है। ऐसे देखो, एक कतरन को कैसे फोल्ड करना है। यहाँ से देखो, जो हमारी सर्कल वाली पीस है उसको एक बार फोल्ड किया, यहाँ से दो बार फोल्ड किया, तीन बार और चार बार। ऐसे फ्रेंड्स हमें एक पीस इसको चार बार फोल्ड करना है। फिर हमें राउंड शेप के अंदर लगाना है। देखो, एक बार फोल्ड किया, दो बार फोल्ड किया, तीन बार फोल्ड किया इस तरीके से और चार बार फोल्ड किया। यहाँ से चार बार हम एक कतरन को फोल्ड करेंगे, फिर हम सर्कल के अंदर इसको लगाएंगे, फिर कॉर्नर के ऊपर अच्छे से सिलाई लगाएंगे। तो दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को बिना स्किप किए आप लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि कटिंग एंड स्टिचिंग आपको डोरमैट की अच्छे से समझ में आ जाए। और फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स लोगों में शेयर करें ताकि उनके पास में घर में ऐसे पुराने कपड़े के या फिर नए कपड़े के छोटे-छोटे पीसेस पड़े हैं, उसको ऐसे बेकार में ना फेंके। उनके लिए बहुत ही अच्छा आइडिया है, बहुत ही कलरफुल डोरमैट बनने वाला है। ऐसे हम इसको फोल्ड करते जाएंगे और इसके ऊपर इस तरीके से सिलाई करते जाएंगे। तो दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर रोज़ आपको नए वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स, इसका जो फर्स्ट राउंड है वो मैंने कंप्लीट कर लिया है। अब हमें इसका सेकंड राउंड लेना है। देखो, यहाँ से सेम उसी तरीके से हमें कतरन को फोल्ड करना है। सेम तरीका वही है जो हमने फर्स्ट राउंड के अंदर पीसेस लगाए थे फोल्ड करके, उसी तरीके से हम सेकंड राउंड में लगाएंगे। बट जो हमने फर्स्ट राउंड के अंदर सिलाई लगाई है उस सिलाई को हम कवर करते हुए सेकंड राउंड के अंदर ऐसे लगाएंगे ताकि हमारी जो पहले वाली सिलाई है वो बिल्कुल भी ना दिखे। ऐसे हमें सेकंड राउंड को देखो कैसे कतरन को फोल्ड करो, एक बार फोल्ड किया, दो बार, तीन बार और चार बार। इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे, फिर इसके ऊपर सिलाई से इसको कवर करेंगे। तो दोस्तों, अगर आपके पास में भी इस तरीके से पुरानी कतरन या फिर बची हुई छोटी कतरन हो, ऐसे पीसेस पड़े हो या फिर कलरफुल जो भी छोटी मोटी कतरन है, ऐसे सर्कल वाले पीसेस तैयार होते हैं, उससे ये बहुत ही कलरफुल डोरमैट बनकर तैयार हो जाता है। तो उसको आप ऐसे बेकार में ना फेंके, बहुत ही गुदगुदा सॉफ्ट पायदान बनाकर तैयार करें। तो इस तरीके से फ्रेंड्स, ये देखो कितना सुंदर लग रहा है। इसके मैंने दो राउंड ले लिए, कितना ही अच्छा इसका डिज़ाइन आया है। तो फ्रेंड्स देखो इतना अच्छा लग रहा है, तो पूरा डोरमैट्स बनने के बाद में इसका डिज़ाइन सब बहुत ही ज़बरदस्त लगेगा।
तो दोस्तों, इस तरीके से देखो, सेम कतरन का फोल्ड करने का, सिलाई करने का सेम एक ही तरीका है। इसी तरीके से हम हर एक पीसेस को रखेंगे, उसको फोल्ड करेंगे और ऐसे हमें सिलाई करना है। सबसे पहले हमारे पास में जो भी कतरन है उसको हमें सर्कल के अंदर कट करना है। कोई भी सर्कल वाले पीसेस लेके उस सॉरी चीज़ लेके उससे हमें निशान लगा के ऐसे सर्कल के अंदर रखे और इस तरीके से हम सिलाई से कट ऐसे अटैच करेंगे। इस तरीके से देखो, एक बार, दो बार, तीन बार और चार बार ऐसे हम इसको कवर करेंगे। ऐसे फ्रेंड्स हमें इसको सिलते सिलते देखो इसके जो राउंड है वो मैंने काफ़ी ले लिया, अब थोड़ा सा बीच का बचा है, इसको भी हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों ये बिल्कुल ही कम समय में हमारा कुछ ही मिनटों में ये प्यारा सा कलरफुल डोरमेट हमारा बनकर तैयार हो जाता है। अगर फ्रेंड्स आपको सिंगल कलर से बनाना है तो आप इसको सिंगल कलर से भी बना सकते हो। अगर आपको मल्टी कलर से बनाना है तो ऐसे आपके पास में बची हुई कतरन काम में आ जाएगी। अगर आपको सिंगल कलर से बनाना है तो आपको काफ़ी कपड़ा लेना पड़ेगा, फिर ये आप सिंगल कलर से बना पाओगे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप सिंगल कलर से भी बना लो और अगर आपको मल्टी कलर से बनाना है तो वो भी आप बना सकते हो छोटी छोटी कतरन को यूज़ में लेके। तो दोस्तों इस तरीके से हम इसको फोल्ड करते जाएंगे और इसको सिलाई करते जाएंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये देखो मैंने सिलाई करते करते काफ़ी कंप्लीट कर लिया है इसको। कितना ही सुंदर इसका डिज़ाइंस लग रहा है। देखो आपको एक बार और दिखा देती हूँ थोड़ा सा कैसे हमने इसको सिलकर तैयार किया है। तो दोस्तों अगर आप प्लास्टिक के थैले की जगह इसको कपड़े के ऊपर अटैच करना चाहते हो सिलाई करके, तो आप कपड़े के साथ भी इसको अटैच कर सकते हो। इस तरीके से फ्रेंड्स देखो जो बीच का खाली बचा है उसको भी हम ऐसे ही कवर करेंगे। तो ये देखो फ्रेंड्स मैंने पूरे डोरमैट्स को कंप्लीट कर लिया है। कितना ही शानदार इसका डिज़ाइन है। इसके साथ ही हमारा पूरा पायदान बनकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसे लगी आपकी राय कमेंट में ज़रूर लिखें। आपका ये आज का पायदान आपको कैसा लगा। बाय फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं इसी तरीके से प्यारे और नए नए वीडियो के साथ।